हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट विषय बात करेंगे, वो है मोल्ड। मोल्ड पर बात रखने से पहले हम लोग थोड़ा सा फंजाई के बारे में जान जाएं। तो फंजाई के जो क्लासिफिकेशन पे अगर हम बात करें तो हम लोग जानते हैं विटाकर फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के बारे में, जिसमें कि एक किंगडम है फंजाई, तो वो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, उसको उस पर चर्चा नहीं करेंगे। एक नया जो कॉन्सेप्ट दिया गया है गाइने वाउगन एंड बार्नर के द्वारा 1926 में दिया गया था। इसमें जो फंजाई का क्लासिफिकेशन हुआ था वो classification based on spore production पे हुआ था। तो इसमें क्या था, इसमें भी फोर टाइप्स थे, जिसमें कि पहला जो है कि फाइकोमाइसिटीज, दूसरा एस्कोमाइसिटीज, तीसरा बेसिडियोमाइसिटीज और चौथा ड्यूट्रोमाइसिटीज। इनको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं क्या है। तो फाइकोमाइसिटीज के भी दो ग्रुप्स हो गए थे। इसमें पहला जो है ऊमाइसिटीज ए है और बी जो है आपका one B that is zygomycetes. जो फाइकोमाइसिटीज है वो that is algae fungi है। ऊमाइसिटीज पर हम आ, आ जाते हैं। ऊमाइसिटीज क्या है? Oospheres in sexual reproduction. Sexual reproduction में इनका जो है ऊस्फीयर्स का फॉर्मेशन होता है, इस बेसिस पे इनका नाम किया गया है। और इसके एग्जाम्पल है फाइटोफ्थेरा इन्फेस्टेंस, पोटैटो ब्लाइट जो डिजीज़ होती है इसकी वजह से होती है। दूसरा जो इसका टाइप है इनके वन बी है वो है जाइगोमाइसिटीज। तो जाइगोमाइसिटीज जो टाइप हुआ है that name comes from the zygospores that is formed during the sexual reproduction. इसके अगर एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है तो वो है आपका राइजोपस। सेकंड टाइप पे हम आते हैं एस्कोमाइसिटीज। एस्कोमाइसिटीज क्या है? That is sac fungi है, एस्कस बनता है, कप शेप बनता है उसमें स्ट्रक्चर। तो sexual reproduction within sac like vesicles होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है। इसके एग्जाम्पल्स है एस्परजिलस, पेनिसिलियम, ईस्ट, कैंडिडा, ये चार इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। थर्ड टाइप है आपका बेसिडियोमाइसिटीज। ये है आपका बेसिडियोस्पोर्स है का फॉर्मेशन होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान, और इसका इंपॉर्टेंट एग्जांपल है मशरूम। नेक्स्ट जो है आपका fourth and last one that is the deuteromycetes. ये इम्परफेक्ट फंजाई होते हैं और इनके जो है कोई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, केवल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। इसके एग्जाम्पल्स आपको फ्यूसेरियम। तो इस तरह से हम लोग क्लासिफिकेशन देख लिए। अब हम लोग आ जाते हैं अपने मोल्ड टॉपिक पे।
उससे पहले थोड़ी सी और चीज़ें जान जाए। जब फंगस की बात करते हैं तो fungus that is the heterotrophic eukaryotic होते हैं। Heterotrophic means that is they are the consumers, और ये यूनी या मल्टी सेलुलर हो सकता है। फादर ऑफ इंडियन माइकोलॉजी जो है that is sir E J Butler हैं, और he has written a book fungi and diseases in plants. ये किस संस्था संबंधित है ये भी जान जाए हम लोग। He belongs to Imperial Agricultural Research Institute at Pusa Bihar in 1905 में उससे संबंधित हैं ये। एक और बहुत सिमिलर टर्म यूज होता है जो हम लोग ऑलरेडी इंटरमीडिएट तक के लेवल में पढ़ चुके हैं, that is slim moulds, जो कि अलग चीज़ है, ये मोल्ड से उससे कोई रिलेशन नहीं है। स्लिम मोल्ड्स के बारे में थोड़ा जान जाइए ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। स्लिम मोल्ड्स क्या है? This belongs to kingdom Protista. ये फंजाई संबंधित नहीं, ये प्रोटिस्टा है ग्रुप। जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन जो हमने कहा था विटाकर का, उसमें एक ये जो है प्रोटिस्टा ग्रुप है, उससे संबंधित है। They are also called fungus like Protista होते हैं। सेल्यूलोजिक सेल वॉल होता है, लेकिन जो फंगस में होता है वो काइटिन का सेल वॉल होता है। मोल्ड जो है इसमें जो फंगस के तीन वेरी इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं, ये मोल्ड है, ईस्ट है और मशरूम है। हम इन तीनों को एक बार ब्रीफली देख लेते हैं कि तीनों में क्या डिफरेंस है। तो जो मोल्ड है that is the multicellular microscopic होता है, presence of multicellular hyphae forming mycelia, और इसमें फिलामेंटस फंजाई होते हैं, and they are saprophytic, that is lives on non living things. Okay, second one is yeast. Yeast क्या है? यूनिसेलुलर माइक्रोस्कोपिक है, वो मल्टीसेलुलर माइक्रोस्कोपिक था मोल्ड, और ईस्ट जो है यूनिसेलुलर माइक्रोस्कोपिक है। Second, in the yeast there is the reproduce vegetatively by budding. Budding से इसका वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है, यानी कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, और उसमें जो है आपका filamentous fungi. Third one that is the mushroom. Mushroom is macroscopic multicellular, sexual organ is fruiting body. तो ये डिफरेंस क्लियर हो गया। मोल्ड, ईस्ट और मशरूम में क्या है? Mould that is the multicellular microscopic हो गया, yeast that is unicellular microscopic हो गया है, and mushroom is macroscopic, multicellular macroscopic है। तो ये डिफरेंस है। Next coming to the reproduction of the mould. Mould में रिप्रोडक्शन कैसे होता है इसको देखते हैं। तो सेक्सुअली बाय फॉर्मिंग जाइगोस्पोर्स का फॉर्मेशन होता है, which results from fusion of two haploid cells under favourable condition. उसमें होता क्या है, दो हैप्लॉइड सेल एन और एन दो मीट करते हैं तो फॉर्मेशन होता है जाइगोस्पोर्स का।
उसके बाद उसकी मियोसिस होती है। तो मियोसिस हम जानते हैं कि सेक्सुअल ऑर्गन्स में होता है मियोसिस, तो two new haploid cells N और एन दो और फॉर्मेशन हो जाता है जाइगोस्पोर से, एक जाइगोस्पोर से। तो ये हो गया आपका sexual reproduction of the mould. और asexual reproduction of the mould में क्या होता है, उसमें जो कि स्पोरेंजियोफोर्स होते हैं, स्पोरेंजियोफोर्स होते हैं, स्पेशल हाइफी होते हैं, ये फिर कन्वर्ट होता है स्पोरेंजियोस्पोर्स में। टू एन दोनों हैं, स्पेशल हाइफी है, हाइफी से स्पोरेंजियोस्पोर्स का फॉर्मेशन हो रहा है, दैट इज टू एन। उसके बाद इसमें माइटोसिस होती है, अगेन दो जो है टू एन टू एन का फॉर्मेशन हो जाता है, यानी कि डिप्लॉयड सेल्स का फॉर्मेशन हो रहा है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हैप्लॉयड सेल्स का फॉर्मेशन हो रहा है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आपका डिप्लॉयड सेल्स का फॉर्मेशन हो रहा है। थोड़ा सा मोल्ड का स्ट्रक्चर एक बार और समझ लेते हैं क्या चीज़ है। इस, इसमें होता है आपको स्पोर होता है, स्पोर के बाद आपका जर्म ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, नेक्स्ट हाइफी का फॉर्मेशन होता है, उसके बाद लास्ट में है माइसीलियम है। Mycelium that is network of branched hyphae होता है। They are larger than the yeast and bacteria and they can be formed on animals और प्लांट, किसी पर भी ये फॉर्म हो सकता है। तो इसकी एक कैरेक्टरिस्टिक होती है। मोल्ड का जो क्लासिफिकेशन है, जो जनरल क्लासिफिकेशन टर्मिनोलॉजी यूज होती है उसको एक बार जान लीजिए, कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इसमें कि स्टार्टिंग होती है किंगडम, किंगडम के बाद आपको फाइलम, फिर क्लास, फिर ऑर्डर, उसके बाद फैमिली, उसके बाद जीनस एंड लास्ट में होता है स्पीसीज। इस तरह से कैटेगराइजेशन होता है क्लासिफिकेशन का। कुछ टाइप्स ऑफ मोल्ड्स की हम बात करेंगे, इंपॉर्टेंट टाइप्स की बात करेंगे। बहुत सारे टाइप्स हैं मोल्ड के, लेकिन हम कुछ बेसिक टाइप्स की बात करेंगे, जिसमें कि पहला है ब्लैक ब्रेड मोल्ड है राइजोपस, दूसरा है आपका पेनिसिलियम मोल्ड होता है, ब्लू चीज होता है, Penicillium notatum is blue green, blue green होता है। नेक्स्ट थर्ड है क्लेडोस्पोरियम मोल्ड है, ग्रीन से लेकर ब्लैक कलर का होता है। नेक्स्ट है एस्परजिलस है, येलो ग्रीन से लेकर ब्लैक तक रहता है। Aspergillus flavus that is yellow green and Aspergillus niger that is black, and fifth one that the Fusarium roseum that is pink colour. चलिए अभी हम लोग जो जो हमने अध्ययन किया उसको एक थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। इसमें हम लोगों ने मोल्ड के बारे में स्टडी किया है। मोल्ड से पहले हमने फंगस की क्लासिफिकेशन की बात की। क्लासिफिकेशन में जो चार टाइप्स हमने देखा वो हमने अध्ययन किया। उसके बाद हमने जो है, अ, अ, जो फंगस होते हैं वो तीन जो होता है इसके एग्जाम्पल्स होते हैं, मोल्ड, ईस्ट और मशरूम, इसके बारे में स्टडी किया है। मोल्ड की सेक्सुअल और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में चर्चा किया और लास्ट में जो है हम लोगों ने टाइप्स ऑफ मोल्ड के बारे में कुछ स्पेसिफिक इंपॉर्टेंट चीज़ें अध्ययन किया। Thank you.